नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका हम HP GK का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे और डिटेल से डिस्कस करेंगे ताकि आपको जो है आपके आने वाले हर एक एग्जाम में हेल्प मिल सके। क्वेश्चन नंबर 122 से जो है हम स्टार्ट करेंगे। 122 क्वेश्चन नंबर में हम बोलते हैं कुगती पास कनेक्ट लाहौल बीच। तो कुगती दर्रा जो है लाहौल को किसके साथ जोड़ता है? देखो कुगती दर्रे की बात करें कि ये किसको किसके साथ जोड़ता है। कुगती दर्रा जो है ये लाहौल को भरमौर के साथ जोड़ता है। किसके साथ? भरमौर के साथ। ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा। अब कुगती दर्रे के बारे में आपको पता चल गया कि ये लाहौल को भरमौर से जोड़ता है। आजकल देखो कुछ अलग से भी एग्जाम में पूछा जा रहा है तो इसकी हाइट आपसे पूछी जा सकती है। 4961 मीटर जो है इसकी हाइट है, 4961 मीटर जो है वो इसकी हाइट है। मीटर में इसकी हाइट बता रहा हूँ, ये भी ध्यान रखिएगा। इसके अलावा कुछ ऐसे दर्रे जो लाहौल को भरमौर से, भरमौर को लाहौल से जोड़ते हैं, उनके बारे में भी चर्चा करते हैं। तो एक दर्रा है जिसका नाम है दुग्गी दर्रा। दुग्गी दर्रा जो है ये भी भरमौर को लाहौल से जोड़ता है। एक दर्रा है छोबिया दर्रा। छोबिया दर्रा जो है ये भी लाहौल को भरमौर से जोड़ता है। तो ये तीन दर्रे पहले आपने याद रखने हैं। एक कालीछो दर्रा है। कालीछो दर्रा चौथे नंबर का दर्रा है जो लाहौल को भरमौर से जोड़ता है। ये चार के चार दर्रे आप याद रखिए। अब जो ये जो आपका कुगती दर्रा है इसकी हाइट कितनी है? 4961 मीटर, ये आपको पता चल गया। दूसरे नंबर पर मैंने आपको बताया दुग्गी दर्रा। दुग्गी दर्रे की हाइट है 5060 मीटर, 5060 मीटर जो है वो इसकी हाइट है दुग्गी दर्रे की। तीसरे नंबर पर मैंने आपको बताया छोबिया दर्रा। छोबिया दर्रा जो है इसकी हाइट है four nine three four, four nine three four, चार हज़ार नौ सौ चौंतीस मीटर जो है इसकी हाइट है। उसके बाद चौथे नंबर पर मैंने कौन सा दर्रा बताया था? वो था कालीछो दर्रा। कालीछो दर्रे की हाइट कितनी है? वह है फोर सेवन टू नाइन, चार हज़ार सात सौ उनतीस मीटर जो है ये छोबिया दर्रे, ये कालीछो दर्रे की हाइट है चार हज़ार सात सौ उनतीस मीटर। तो इनकी हाइट भी आप स्पेसिफिक रूप से ध्यान रखिएगा। बस एक बार सुन लीजिए, जैसे कि पाँच हज़ार साठ मीटर जो था वो दुग्गी दर्रे की हाइट थी सबसे ज़्यादा, तो वो आपको याद रह जाएगा। अभी हमने कुगती दर्रा याद डिस्कस किया तो इसकी हाइट चार हज़ार नौ सौ इकसठ मीटर थी, वो भी आपको याद रह जाएगा। तो इसी तरह जो है वो चीज़ें धीरे धीरे याद रहेंगी। सेक्रेटरीट के एग्जाम में हो सकता है कि इस तरह से थोड़ा सा टफ करके पूछ लिया जाए, तो आप इस तरह से तैयार रहिएगा। बोलते हैं वशिष्ठ हॉट, अगले क्वेश्चन में Vashisht hot water spring is located in which district of Himachal Pradesh. ये जो वशिष्ठ गर्म पानी का स्रोत है ये कहाँ पर स्थित है? देखो वशिष्ठ गर्म पानी, गर्म पानी का जो स्रोत है वो कहाँ पर स्थित है? ये कुल्लू में स्थित है। ऑप्शन डी जो है वो कुल्लू सही आंसर है। अब हमारा जो हिमाचल है यहाँ पर बहुत सारे ऐसे गर्म पानी के झरने भी स्थित हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। देखो पहले वशिष्ठ के बारे में ध्यान रखिए कि ये ब्यास नदी के बाएं किनारे में स्थित है और कुल्लू में स्थित है। कुल्लू मनाली में जो है वो एग्जैक्टली ये पड़ता है। इसके अलावा कुल्लू में और कौन सा है? कुल्लू में जो है वो कसोल पानी का चश्मा पड़ता है, ये भी गर्म पानी का चश्मा है। कुल्लू में जो है वो मणिकर्ण पानी का चश्मा पड़ता है, ये भी गर्म पानी का चश्मा है। कुल्लू में खीरगंगा पानी का चश्मा पड़ता है, ये भी गर्म पानी का चश्मा है। और एक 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 जो है वो मनाली का है। मनाली का जो झरना है वो एग्जैक्टली वो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। उसका क्या नाम है?
वो है राहला वाटरफॉल। राहला वाटरफॉल कहाँ पर स्थित है? ये मनाली में स्थित है। और ये जो राहला वाटरफॉल है ये ठंडे पानी का वाटरफॉल है, ये ध्यान रखिएगा। और अगर आपसे पूछा जाए कि टापरी, टापरी झरना कहाँ पर स्थित है? ये किन्नौर में स्थित है। झरना कह लीजिए, चश्मा होगा ये, और ये गर्म पानी का चश्मा जो है ये है टापरी, ध्यान रखिएगा। टापरी के अलावा सतधार जो है, सतधरा आपसे पूछा जाता है, सतधरा जो है वो चंबा में स्थित है, ये ठंडे पानी का झरना है। धनचो जो है, धनचो जो है ये भी चंबा में स्थित है, ये ठंडे पानी का है। कालिका चंबा में स्थित है, वो भी ठंडे पानी का है। लाइट में एक बार पूछा गया था तत्ता पानी, लाइट में पूछा गया है, टैट में पूछा गया है, ऐसे छोटे छोटे एग्जाम्स में ये बहुत बार पूछा गया है। तत्ता पानी जो है वो कहाँ पर स्थित है? ये मंडी में स्थित है और ये गर्म पानी का झरना है, ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है वैली से रिलेटेड, बोलते हैं Chuhar valley. Chuhar valley is located in which district of Himachal Pradesh. ये जो चौहार घाटी है, चौहार घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? चौहार घाटी की बात करें कि कहाँ पर स्थित है, तो ये घाटी जो है मंडी जिले में स्थित है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अब मंडी जिले में जो है ये स्थित है चौहार घाटी, ये आपको पता चल गया। मंडी में बल्ह वैली आती है, Balh valley most important valley है, मोस्ट फर्टाइल वैली भी आप इसको कह सकते हैं। बल्ह वैली कहाँ पर है? ये भी मंडी में स्थित है। बल्ह वैली के अलावा जो है जो इमला वैली है वो भी जो है वो मंडी में स्थित है। इमला वैली के अलावा जो है और कौन कौन सी वैली जो है एग्जाम में पूछी जाती है। अभी एग्जाम हुआ था दानविन वैली पूछी गई थी। दानवी वैली कहाँ पर स्थित है? बिलासपुर में स्थित है। तो ये एक तो आपको ये याद रखनी है। एक आपसे चौंतरा वैली पूछी जाती है, चौंतरा वैली कहाँ पर है? ये भी मंडी में स्थित है। एक आपसे कियारदुन घाटी पूछी जाती है, तो कियारदुन घाटी जो है वो कहाँ पर स्थित है? वो सिरमौर में स्थित है। इसको पोंटा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा आपसे पूछ लिया जाता है सांगला घाटी। सांगला घाटी को बसपा घाटी के नाम से भी जाना जाता है और ये किन्नौर में स्थित है। चंबा वैली के बारे में पूछा जाता है कि इसको अन्य किस नाम से जाना जाता है। चंबा वैली को जो है वो valley of honey and milk भी कहते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट वैलीज का हो गया। वैलीज के बाद आगे है क्वेश्चन नंबर 125। 125 में पूछते हैं वैदिक name of river Beas is. तो ब्यास नदी का वैदिक नाम जो है वो पूछा गया है। अब देखो ब्यास नदी का जब वैदिक नाम आपसे पूछा गया है तो आपको पता होना चाहिए कि ब्यास नदी का वैदिक नाम क्या है। अर्जिकिया इसका वैदिक नाम है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अर्जिकिया इसका वैदिक नाम है। अगर हम बात करें अस्किनी, अस्किनी जो है वो किसका नाम है? तो अस्किनी जो है वो चिनाब नदी का वैदिक नाम है। कालिंदी, कालिंदी जो है वो यमुना का वैदिक नाम है। विपाशा देखो ब्यास नदी को विपाशा भी कहते हैं, परंतु उसका संस्कृत नाम जो है वो विपाशा के रूप में इसको जाना जाता है। यहाँ पर स्पेसिफिक स्पेसिफिक रूप से आपसे वैदिक नाम पूछा गया है। अगर हम ब्यास नदी की बात करें तो ये 12,000 स्क्वायर किलोमीटर एरिया जो है यहाँ पर कवर करती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ब्यास की बहुत सारे इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ हैं।
पहले तो ये निकलती कहाँ से तो ये रोहतांग दर्रे के समीप जो है वो निकलती है कहीं से, यह आपने ध्यान रखना है। और जब ये रोहतांग दर्रे के समीप कहीं से निकलती है ना, तो आपने एक और बात याद रखनी है कि हिमाचल प्रदेश में ये कितने किलोमीटर बहती है। हिमाचल प्रदेश में जो है ये अप्रॉक्सीमेटली बहती है 256 किलोमीटर। कितना? 256 किलोमीटर ये बहती है हिमाचल प्रदेश में। ओवरऑल कितना बहती है? कुल लंबाई है इसकी 460 किलोमीटर, परंतु हिमाचल के कॉन्टेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं 256 किलोमीटर जो है वो हिमाचल प्रदेश में ये बहती है। इसकी जो मुख्य सहायक नदियाँ हैं उनमें कौन कौन सी आती हैं? उनमें पार्वती आ जाती है, बेण आ जाती है, बाणगंगा आ जाती है, सैंज आ जाती है, तीर्थन आ जाती है, उहल आ जाती है, हारला आ जाती है, लूणी आ जाती है, गज आ जाती है, चक्की आ जाती है, हारला आ जाती है, और भी बहुत सारी सहायक नदियाँ हैं। पर ये कुछ याद रखिए, ये पहले भी एग्जाम में पूछी गई हैं इनमें से। तो व्यास के बारे में कुछ आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जाने, उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, आगे 126 क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। 126 क्वेश्चन में पूछते हैं आपसे, यहाँ पर पूछते हैं Karali lake, Karali lake is located in which district of Himachal Pradesh. जो कराली झील है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? अगर हम झीलों की बात करें कि कौन सी झील जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो एक कराली झील है आपकी जो डिस्ट्रिक्ट शिमला में पड़ती है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, शिमला में पड़ती है ये कराली झील। अगर देखो झीलों की बात करें तो झीलों में शिमला में कौन सी झील पड़ती है? शिमला में एक गढ़कुप्पर झील आती है, गढ़कुप्पर झील जो है वो शिमला में पड़ती है। शिमला में कराली झील आती है, शिमला में चंद्रनाहन झील जो है वो आती है, शिमला में तानू जुब्बल झील आती है। ये कौन सी झील है? जो शिमला में पड़ती है। शिमला के अलावा आपके पास किन्नौर ऑप्शन में दिया गया है, किन्नौर में नाको झील आती है, किन्नौर में सोरंग झील आती है। ऊना में ऐसी कोई मुख्य रूप से झील नहीं है और हमीरपुर में भी जो है वो ऐसी कोई मुख्य रूप से झील नहीं है। और झीलों से रिलेटेड क्या क्वेश्चन पूछा जाता है? क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नेचुरल झील है, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नेचुरल झील जो है वो कौन सी है? सबसे बड़ी नेचुरल झील जो है वो वो है हिमाचल प्रदेश की रेणुका झील। रेणुका झील जो है वो सबसे बड़ी नेचुरल झील है हिमाचल प्रदेश की। रेणुका झील के अलावा हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी जो आर्टिफिशियल झील है, कृत्रिम झील है, वो कौन सी है? सबसे बड़ी जो आर्टिफिशियल झील है वो है गोविंद सागर झील। गोविंद सागर झील जो है वो सतलुज नदी के ऊपर जो है वो बनी हुई है, सबसे बड़ी आर्टिफिशियल झील है। और गोविंद सागर बांध जो है, गोविंद सागर बांध जिसको भाखड़ा बांध के नाम से भी जाना जाता है, ये 1963 में जो था वो बनकर तैयार हो गया था। कब? 1963 में बनकर ये तैयार हो गया था। ये सब आपने यहाँ से याद रखना है। एक झील है हिमाचल में कलाशर झील। कलाशर झील कहाँ पर स्थित है वो आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, कलाशर झील कहाँ पर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं the most the total number of administrative division in Himachal Pradesh is. तो हिमाचल प्रदेश में कुल कितने प्रशासनिक प्रभाग हैं? प्रशासनिक डिवीजन की बात की गई है, प्रशासनिक मंडलों की बात की गई है, तो हिमाचल प्रदेश में टोटल तीन प्रशासनिक मंडल हैं। अब ये तीन प्रशासनिक मंडल हैं, इनमें कौन कौन से मंडल जो हैं वो आते हैं। एक तो आपका कांगड़ा यानी कि धर्मशाला मंडल आ जाता है आपका एक, और दूसरे नंबर पर आपका मंडी मंडल आ जाता है, तीसरे नंबर पर जो है आपका शिमला मंडल आ जाता है। ये तीन जो है यहाँ पर क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है। तीन यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है, ये आपने ध्यान रखना है। इसके अलावा क्वेश्चन आपसे ये पूछ लिया जाता है कि कांगड़ा जो मंडल है, कांगड़ा मंडल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो मैंने आपको क्या बताया, धर्मशाला बताया ना मैंने आपको। तो कांगड़ा मंडल जो है उसका मुख्यालय कहाँ पर है? धर्मशाला में स्थित है। कांगड़ा मंडल में जो है ये आपने ध्यान रखना है कि कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है उसका भी हेडक्वार्टर जो है वो धर्मशाला में ही स्थित है। कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट को लेकर। कांगड़ा हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है इन टर्म ऑफ पॉपुलेशन। यहाँ पर सबसे ज़्यादा विधानसभा की सीट्स आती हैं, पंद्रह सीट्स विधानसभा की डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से आती हैं। और यहाँ पर जो है चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय भी जो है वो स्थित है, जो कांगड़ा के पालमपुर में स्थित है। आपका केंद्रीय विद्यालय जो है वो भी डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है स्थित। ये मैंने बेसिक बेसिक क्वेश्चन बता दिए। बात हो रही थी डिवीजन्स की, तो डिवीजन जो है वो तीन है, कौन कौन सी हैं वो भी आपने ध्यान रखना है। जो कांगड़ा डिवीजन है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है वो भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए वन थर्टी क्वेश्चन है, बोलते हैं the founder of Sirmaur princely state was. तो यहाँ पर क्या पूछा गया है, यहाँ पर सिरमौर प्रिंसली स्टेट पूछा गया है। सिरमौर प्रिंसली स्टेट की स्थापना राजा रसालू के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब राजा रसालू ने जो था वो क्या की थी, सिरमौर प्रिंसली स्टेट की स्थापना की थी। सिरमौर प्रिंसली स्टेट के बारे में आपसे और क्या पूछा जा सकता है। पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि सिरमौर के जो लास्ट राजा थे वो कौन थे। सिरमौर जो रियासत थी उसके अंतिम राजा थे राजा राजेंद्र प्रकाश। राजा राजेंद्र प्रकाश यहाँ के अंतिम शासक थे और राजा राजेंद्र प्रकाश के कार्यकाल के दौरान जो था वो पझौता आंदोलन भी सिरमौर में हुआ था। 1942 में जो था ये पझौता आंदोलन हुआ था। और सिरमौर रियासत जो था वो पंद्रह उन्नीस सौ अड़तालीस में जो था वो उन्नीस सौ अड़तालीस में जो था वो हिमाचल प्रदेश का एक जिला बनी थी। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को ये हिमाचल प्रदेश का जिला बन गई थी। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो उस टाइम सिरमौर के राजा कौन थे और उनका जो था वो क्या सहयोग रहा था या फिर सहयोग नहीं रहा था अंग्रेज़ों की, अंग्रेज़ों को लेकर। देखो जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो उस टाइम राजा सिरमौर के राजा राजा शमशेर प्रकाश हुआ करते थे और राजा शमशेर प्रकाश ने जो था वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो था वो अंग्रेज़ों की सहायता की थी। ये आपने ध्यान रखना है कि इन्होंने अंग्रेज़ों की सहायता जो था वो उस दौरान की थी। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिरमौर के ऐसे कौन से राजा थे जो फिरोज शाह तुगलक के समकालीन थे। सिरमौर के राजा भगत प्रकाश जो थे वो फिरोज शाह तुगलक के समकालीन थे। ध्यान रखिएगा सिरमौर के राजा भगत प्रकाश जो था वो सिरमौर जो, जो था वो फिरोज शाह तुगलक के समकालीन थे। आगे देखिए क्या बोलते हैं 131 क्वेश्चन में, बोलते हैं the executing agency of Uhl three hydro electric power project is. ये जो उहल थ्री परियोजना है हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना, इसको एग्जीक्यूट करने वाली एजेंसी कौन सी है? तो उहल थ्री हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को जो है जो एजेंसी एग्जीक्यूट करती है उसका क्या नाम है? उसका नाम है Himachal Pradesh state electricity board limited. Option A जो है वो सही आंसर है। Himachal Pradesh state electricity board जो है वो इसको एग्जीक्यूट करता है। ये तो आप उहल परियोजना के बारे में ध्यान रखिए, उहल तीन परियोजना के बारे में स्पेसिफिक रूप से उहल तीन परियोजना के बारे में। ये कितने मेगावाट की परियोजना है? ये सौ मेगावाट की परियोजना जो है आपके पास आती है। अब ये सौ मेगावाट की परियोजना है, Himachal Pradesh state electricity board limited इसको एग्जीक्यूट करता है।
कई बार क्वेश्चन पूछ पूछ लिया जा सकता है कि उहल तीन परियोजना जो है कौन सी नदी के ऊपर बनी हुई है। वैसे तो उहल खुद एक नदी है, परंतु ये किसकी सहायक नदी है? तो ये ब्यास की सहायक नदी है। ब्यास की सहायक नदी है, कौन से जिले में ये परियोजना स्थित है? मंडी जिले में जो है ये परियोजना स्थित है। ये आपने ध्यान रखना है। उहल परियोजना के बारे में सारे सारी जो इंपॉर्टेंट जानकारी थी वो आपको पता चल गई। वन थर्टी टू क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Himachal Pradesh technical university is located है। ये जो हिमाचल प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय है, अब ध्यान रखिए पूछा गया है तकनीकी विश्वविद्यालय। अब तकनीकी विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर में जो है ये तकनीकी विश्वविद्यालय जो है वो स्थित है। टेक्निकल यूनिवर्सिटी पूछा गया तो कहाँ पर स्थित है? हमीरपुर में स्थित है। अगर आपसे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी पूछा गया तो वो शिमला समरहिल में स्थित है। अगर आपसे पूछा गया Himachal Pradesh board of school education कहाँ पर स्थित है तो वो धर्मशाला में स्थित है। अगर आपसे पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है तो वो पालमपुर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में स्थित है। इसको चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय भी कहते हैं। अगर आपसे पूछा गया है कि डॉक्टर यशवंत सिंह परमार यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है, doctor Yashwant Singh Kumar forestry and horticulture university जो है वो स्थित है नौनी में। नौनी जो है वो डिस्ट्रिक्ट सोलन में पड़ता है। केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में स्थित है। I I T Indian Institute of Technology कहाँ पर स्थित है? मंडी के कमंड में स्थित है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी कहाँ पर स्थित है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि एन आई टी जो है वो हमीरपुर में स्थित है। तो ये सारा आपको पता चल गया जो हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट एजुकेशन से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके बारे में आपको पता चल गया। इंस्टीट्यूशंस के बारे में आप ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अभी जो है आपको पता है वीडियो के लास्ट में हम इंपॉर्टेंट दो करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करते हैं। तो दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन अभी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले देखिए, अगर अभी तक आपने हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम जहां पर आपको हर एक इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिल जाएगी एग्जाम से रिलेटेड आपकी, उस पर ज्वाइन करने के लिए अपना टेलीग्राम खोलिए, वहाँ से सर्च कीजिए at the rate all exam thirty one, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। उन्नीस हज़ार से अधिक लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए ताकि आपको भी जो है वो आने वाले एग्जाम में हेल्प मिल सके। अभी हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की। तो आज जो है, आज हम डिस्कस करेंगे मार्च महीने के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो आप ध्यान रखिएगा, पहला करंट अफेयर है कि इंडियन रेलवे ने जो है अपना पहला जो गति शक्ति कार्गो टर्मिनल जो है वो कमीशन किया है, वो कहाँ पर किया है? वो आसानसोल डिवीज़न में किया है। आसानसोल डिवीज़न ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो है इन्होंने ये कमीशन किया है। इस तरह से लिखेंगे आपका आसानसोल डिवीज़न है ये इंडियन रेलवे का, जहाँ पर पहला गति शक्ति कार्गो टर्मिनल जो है वो कमीशन किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का क्वेश्चन है। और दूसरा क्वेश्चन है आपका वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 से रिलेटेड। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 जो है वो निकाली गई है हाल फिलहाल में मार्च महीने में। ये जो मार्च महीने में रिपोर्ट निकाली गई, इसमें देखा गया कि फिनलैंड फिनलैंड जो है वो सबसे पहले स्थान पर रहा है और काफ़ी टाइम से ये पहले ही स्थान पर रह रहा है फिनलैंड। और अपना इंडिया जो है वो इंडिया जो है वो कौन से नंबर पर आया है? इंडिया जो है 136 पोजीशन पर जो है वो आया है। तो सोच लीजिए आप, इंडिया 136 पोजीशन पर है, फिनलैंड जो है वो पहले नंबर पर है। फिनलैंड वो कितना वहाँ पर कितनी खुशहाली होगी, या फिर आप कह सकते हैं कि वहाँ पर लाइफ जो है कितनी क्वालिटेटिव हो सकती है, ये आप कह सकते हैं। पहले लास्ट ईयर इंडिया का रैंक 139 था, अब इंडिया ने 136 रैंक जो है वो गेन किया है और इस बार जो है काफ़ी इंप्रूवमेंट जो है वो तीन अंकों की इंप्रूवमेंट जो है वो इंडिया ने की है अपने रैंक में। तो ये दो इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट कहिए इन करंट अफेयर्स को आप ध्यान रखिए। और आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.